Greetings to all. Myself, Dr. Leenta Arora, Assistant Professor, Department of Botany, Government PG College Bara, Rajasthan. Today we are going to study about teak. Teak wood के बारे में बच्चों आज हम स्टडी करेंगे, जिसको हम सागवान का पेड़ या सागौन का पेड़ कहते हैं, सागौन की लकड़ी बोलते हैं, उसकी आज हम स्टडी करेंगे। भारतीय मूल की जितनी भी दृढ़ काष्ठ है, हार्डवुड वगैरह हैं, उसमें सागवान का सबसे महत्वपूर्ण स्थान है। ये एक औसत ऊंचाई का रेजिन युक्त वृक्ष है। टीक मुख्यतः भारत, जावा, सुमात्रा, इंडोनेशिया का मूल पौधा है सागवान। इसके वृक्ष लंबे होते हैं तथा पर्णपाती होते हैं और शाखित होते हैं। इस वृक्ष की आयु लगभग 200 वर्ष तक होती है, 200 इयर्स तक ये जिंदा रहते हैं। और इसकी लकड़ी की विशेषता होती है कि उस पर किसी प्रकार का कीड़ा नहीं लगता, कोई फंगस नहीं लगती और बहुत ड्यूरेबिलिटी इसकी बहुत लंबे समय तक रहती है। इसलिए सागवान हमारे लिए एक इम्पोर्टेंट वुड है। Introduction. Teak is considered as the king of timber. Teak को जितने भी टिम्बर, जितने भी वुड्स हैं, उसका, इसको एक राजा कहा जाता है। It is a large deciduous, it is a large deciduous tree up to 30 metre height and 100 metre और more depth, 100 centimetre sorry. Bole is usually long, straight, cylindrical up to two-thirds of the height of the tree and standy quadrangular branches. Leaves are large, opposite, rarely alternate, broadly elliptic. Fruits is hard, spherical, brown. Young leaves are red due to red cell shape in the epidermis. इसके वृक्ष लंबे होते हैं, लगभग 30 मीटर तक इसकी हाइट होती है और पर्णपाती, पर्णपाती डेसिडियस होते हैं तथा शाखित होते हैं। इन वृक्षों की आयु 200 वर्ष तक होती है। इसकी पत्तियां सम्मुख, अपोजिट, सरल तथा दीर्घवृत्तीय होती हैं। इनके उपांत अच्छिन्न कोर, लंबाई 25 से 30 सेंटीमीटर तथा चौड़ाई 20 से 40 सेंटीमीटर तक होती है।
पुष्प इसके टर्मिनल पेनिकल पुष्पक्रम में व्यवस्थित होते हैं। पुष्प इसके अंतस्थ यौगिक असीमाक्ष पुष्पक्रम में व्यवस्थित होते हैं। प्रत्येक पुष्प सहपत्री, उभयलिंगी, जायांगधर तथा पंचभागी होते हैं। Classification of teak plant Tectona grandis. Teak plant को बॉटनिकल नेम क्या है इसका? Tectona grandis. Kingdom Plantae, division Magnoliophyta, class Magnoliopsida, order Lamiales, family Verbenaceae, genus Tectona. Botanical name क्या है इसका? Tectona grandis. Scientific name Tectona grandis. Local name teak, सागवान, साग। Family Verbenaceae. Useful organ timber और वुड। इसका सबसे उपयोगी भाग क्या होता है? इसका लकड़ी होती है जो कि हमारे लिए इकोनॉमिकली यूजफुल होती है। Origin native to India, Myanmar, Burma and Thailand. सागवान का वृक्ष Bharat, Java, Sumatra, Indonesia, Burma, Thailand का मूल निवासी है। It is mostly found in southern part of India. Also found in India, Burma, Thailand, Indonesia. In India, prominently seen in Kerala, Andhra Pradesh, Karnataka, MP, Rajasthan. Teak is mostly found in Odisha, mostly in Balangir, Angul, Bargarh, Kalahandi, teak is found. सागवान का वृक्ष Bharat, Java, Sumatra, Indonesia, Burma और थाईलैंड का मूल निवासी है। विश्व में बर्मा, थाईलैंड, श्रीलंका, कंबोडिया, चीन, जावा, मध्य व दक्षिणी अफ्रीका में सागवान बहुतायत में पाया जाता है।
भारत में मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, बिहार, कर्नाटक, दक्षिण राजस्थान, केरल, तमिलनाडु तथा आंध्र प्रदेश में सागवान के घने वन विद्यमान हैं। राजस्थान में बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, झालावाड़ व डूंगरपुर जिलों में सागवान के जंगल हैं। डूंगरपुर ज़िले के सागवाड़ा कस्बे का नाम यहाँ पर सागवान की बहुतायत के कारण ही रखा गया है। डूंगरपुर जिला है, उसमें क्या है, एक कस्बे का नाम सागवाड़ा है, जहाँ पर सागवान की बहुता बहुतायत के कारण इसका नाम सागवाड़ा रखा गया। टीक की ग्रोथ के लिए किस तरह की सॉइल कंडीशन चाहिए होती हैं? Teak grows on a variety of geological formation and notably trap, limestone, granite, sandstone, quartzite, clay. The soil should not be below 6 pH and beyond 8.5 pH. It grow well in well drained and well ventilated soil. It avoid stiff clay. It avoids stiff clay soil like black cotton soil and flat alluvial ground. It does not like waterlogging or swampy soil. सागवान के लिए विभिन्न प्रकार की वैरायटी की मदा में ये सागवान उग सकता है, जैसे सैंडस्टोन जिसको हम बालूकाश्म कहते हैं, मेटामॉर्फिक रॉक्स जिसे कि हम कायांतरित शैल कहते हैं, लाइमस्टोन जिसे कि अपन चूनाश्म कहते हैं, एलुवल सोइल जिसे हम काली जलोढ़ मदा कहते हैं, उसमें भी ये उग सकता है। विभिन्न प्रकार की ग्रेनाइट में, ग्रेनाइट की जो सोइल होती है, ग्रेनाइट जहाँ पर मिलता है वो सोइल जो होती है वहाँ पर भी ये उग सकता है। सोइल का पीएच छः से आठ पॉइंट पीएच के बीच में होना चाहिए। ये वेल ड्रेन्ड और वेंटिलेटेड सोइल जिसमें कि पानी की निकासी हो और जिसमें हवा का आवागमन हो, उस सोइल में ये अच्छी से ग्रोथ करता है। Climate, teak occur in monsoon climate.
सागवान के लिए वार्षिक वर्षा वाला क्षेत्र जो होता है वो सर्वोत्तम होता है। The mean annual temperature ranges between 21 to 28 degree with absolutely minimum temperature of 2 degree centigrade and absolutely maximum temperature of 45 degree centigrade. सागवान की ग्रोथ 21 से लेकर 28 डिग्री टेम्परेचर पे बहुत अच्छी होती है। The max shade temperature up to 48 degree centigrade. In India peninsula the max shade temperature vary between 39 to 43 degree, the minimum between 13 to 17 degree. Frost is unknown throughout its distribution except of slight frost in some areas. सागवान के लिए 21 से 28 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान व 125 से 300 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाला क्षेत्र सर्वोत्तम होता है। ये वृक्ष समुद्र तल से 1000 मीटर की ऊंचाई पर सुगमता से उगता है। Morphology, teak is tall evergreen tree. सागवान का पादप काफ़ी लंबा, 30 से 35 मीटर लंबा पर्णपाती वृक्ष है, जिसके स्तंभ का घेरा 2.4 से 4 मीटर होता है। It has yellowish blonde to reddish brown wood. It attain the height of about 30 meter and above. The fruit is a drupe. It has bluish to white flowers. It produces the large leaf similar to tobacco leaf. ये सागवान का आपको ट्री दिख रहा है। 15 डेज, 45 डेज का प्लांट है। फिर 3 मंथ का दिख रहा है आपको बच्चों, फिर 6 मंथ का, फिर 1 ईयर, फिर 18 मंथ, फिर 5 ईयर, और जब इसकी वुड तैयार हो गई 8 ईयर्स का, जिसका घेरा दिख रहा है आपको पादप का चौड़ा घेरा, ये 8 ईयर्स का प्लांट है। The bark is whitish grey in colour. It is generally grown straight with the uneven texture, medium luster and the oily feel. The upper surface of tree is rough to touch and the inner surface has hairs. The fruit is enclosed by the bladder-like calyx which is light brown, ribbed and papery.
सागवान का पादप काफ़ी लंबा 30 से 35 मीटर पर्णपाती वृक्ष है, जिसके स्तंभ का घेरा 2.4 से 4 मीटर तक होता है। इस डायग्राम में देखो बच्चों, आपको इसका घेरा दिख रहा है, काफ़ी बड़ा घेरा, आठ साल के पादप का घेरा काफ़ी दिख रहा है। इसका घेरा 2.4 से 4 मीटर तक होता है। वृक्ष की आयु सामान्यतः 200 वर्ष होती है। इसकी छाल चिकनी, हल्की व घूसर रंग की 9 मिलीमीटर मोटी होती है। स्तंभ से टिम्बर काष्ठ प्राप्त होती है। स्तंभ के परिधि क्षेत्र में स्थित रस काष्ठ जो सेपवुड होती है वो सफ़ेद रंग की होती है तथा ये दीमक तथा काष्ठ विगलनकारी कवकों के प्रति सुग्राही होती है। जो बाहर की तरफ जो होती है परिधि क्षेत्र में जो सेपवुड होती है वाइट कलर की होती है, उसमें दीमक भी लग सकते हैं, वुड रोटिंग फंजाई भी लग सकती है। ये इसके लिए सुग्राही होती है, ससेप्टेबल होती है। अतः भारी वाली काष्ठ जो होती है ये फर्नीचर के लिए अनुपयुक्त होती है। स्तंभ के केंद्रीय भाग में स्थित अंतःकाष्ठ जो होती है, हार्टवुड होती है, ये कठोर, प्रारंभ में सुनहरे पीले या भूरे रंग की होती है, जो आयु के साथ गहरे रंग की हो जाती है। दीमक व कवकों, कवकों के प्रति ये काष्ठ प्रतिरोधी होती है। कोई दीमक, कवक इस पे कोई भी आक्रमण इस पे नहीं कर सकते, इंसेक्ट्स, फंजाई इस पे कोई भी इस पे आक्रमण नहीं कर सकते, उसके लिए ये रेजिडेंट होती है। ये छूने में चिकनी, ग्रीसी व पुराने चमड़े जैसी गंधयुक्त होती है। सागवान की काष्ठ जिसका कि व्यापारिक दृष्टि से हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, वो उसका वास्तव में अंतःकाष्ठ ही होता है, हार्टवुड का पार्ट ही होता है, जिसमें स्पष्ट वार्षिक वलय दिखाई देते हैं। ग्रेन सीधे व काष्ठ का गठन अत्यंत खुरदरा व असम अनइवन सा होता है। सागवान की काष्ठ रिंग पोरस होती है, वलय छिद्रित होती है, जिसमें काफ़ी चौड़ी वाहिकाएं होती हैं। वाहिकाओं में टाइलोसेस प्रचुरता में उपस्थित होता है। शाखाएं रोमिल चतुष्कोणीय, जिन पर सम्मुख रूप से काफ़ी बड़ी पर्णें अभिविन्यासित होती हैं। वर्षा ऋतु में सघन पुष्पन होता है। पुष्पक्रम द्विशाखी ससीमाक्षी पुष्प छोटे तथा सफ़ेद वे फल कागज़ी बाह्यपुंज से आवृत छोटे चार कोष्ठ के ड्रूप होते हैं। ये तो सागवान के पादप की बच्चों विशेषताएँ हैं। सागवान का पता आपको दिख रहा है बच्चों। फिफ्टीन डेज़ का प्लांट, पादप प्लांट फोर्टी फाइव डेज़, इसकी छोटी छोटी लीव्स दिख रही हैं आपको बच्चों। थ्री मंथ का प्लांट, सिक्स मंथ का, वन ईयर का, फिर एटीन मंथ का, फिर फाइव ईयर का, और जब इसका चौड़ा घेरा हो जाता है जिससे कि हमें अंत्य काष्ठ प्राप्त होती है, हार्टवुड प्राप्त होती है, तो ये एट ईयर का। ये तो बच्चों मैंने आपको सागवान के बारे में जनरल इंट्रोडक्शन दे दिया आपको। बाकी का सागवान काष्ठ की विशेषताएं, सागवान का कल्टीवेशन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। थैंक यू सो मच बच्चों।